एनटीए के एटीट्यूड के कारण लाखों बच्चों का नुकसान हो चुका है। अगर ये पहले ही मान लेता कि पेपर लीक हुआ है और इन्वेस्टिगेटिंग जो एजेंसी है उनको अगर कोऑपरेट करता तो अभी तक ये सिचुएशन नहीं होनी थी। अभी स्टूडेंट इस सिचुएशन में आ गए हैं कि रीनीट होता है तो स्टूडेंट को ही नुकसान है और रीनीट नहीं होता है तो भी स्टूडेंट को ही नुकसान है। इसमें एनटीए का कोई नुकसान नहीं है। एनटीए फिर से एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाना चाहता क्योंकि एग्जाम में इतना सारा पैसा एक्सपेंस होगा, इसके बाद में उसको इतनी ज्यादा प्रॉब्लम होगी, तो वो नहीं चाहता है कि एग्जाम दोबारा से कंडक्ट करवाया जाए। हालाँकि स्टूडेंट के हित में वो पहले भी नहीं रहा है, क्योंकि अगर वो स्टूडेंट के हित में रहता तो अभी तक उसने ऐसा स्टेप ले लिया होता कि किसी भी स्टूडेंट को कोई नुकसान नहीं होता। लेकिन अभी जो डिसीजन आएगा Supreme Court से, उसमें किसी ना किसी स्टूडेंट का नुकसान जरूर होगा और वो एनटीए के एटीट्यूड के कारण होगा। एनटीए ने हर मोड पर गलतियां ही गलतियां की हैं। सबसे पहले जब एग्जाम कंडक्ट हो गया था और उसके बाद में ये सूचना आ गई थी कि पेपर लीक हुआ है, तो इसमें एनटीए की ये जिम्मेदारी थी कि जहां पेपर लीक हुआ है उसको सॉर्ट आउट करना और उस एजेंसी के साथ में सपोर्ट करना, ये एनटीए का काम था। लेकिन एनटीए ने अपनी जिम्मेदारी बिल्कुल भी नहीं निभाई। गुजरात गोधरा के एसपी के अकॉर्डिंग एनटीए के पास में जब इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटी जाती है उनसे कुछ डाटा लेने के लिए या कुछ इंफॉर्मेशन लेने के लिए, तो वो उनको बहुत रुलाते हैं, ये गोधरा एसपी का कहना है। जबकि एनटीए जब एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है तो एनटीए को तो इसमें आगे आना चाहिए, कौन से स्टूडेंट ने चीटिंग की है उसको बाहर निकालना चाहिए, उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। ये काम सिर्फ एनटीए का ही है। इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी तो उसमें उनको तो सब कुछ इस बात का पता नहीं है कि कौन से कोड से ये पेपर लीक हुआ है, कौन से कैसे आंसर की दी जाती है, किस प्रकार से ये एग्जाम का प्रोसेस होता है। तो ये सारा जानने के लिए जब एनटीए के पास से ये एजेंसियां जाती हैं तो एनटीए बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता है और इन्होंने सपोर्ट किया भी नहीं है, बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया है। इससे लाखों बच्चों का नुकसान हो गया है। अभी हालांकि Supreme Court का जो डिसीजन रहेगा वो CBI की इन्वेस्टिगेशन पर ही डिपेंड करेगा। अभी जैसे ही CBI अपने status report tenth of July 24 शाम 5 बजे तक सबमिट करेगा, उसके बाद में Supreme Court उस पर विचार करके फिर डिसीजन लिया जाएगा कि ये पेपर किस लेवल पर लीक हुआ है। तो ये जो 8 जुलाई का डिसीजन था, इस 8 जुलाई के डिसीजन में आप देख सकते हैं, इसका जो डिसीजन है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप इस डिसीजन को पढ़ सकते हैं जो Supreme Court का 8 जुलाई का डिसीजन था। इसमें 15 नंबर पॉइंट पर Supreme Court ने ये लिखा है, इसमें ये लिखा है कि हमें इन पांच पहलुओं पर विचार करना चाहिए। तो ये Supreme Court के पांच पहलू कौन-कौन से हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो 15 नंबर पॉइंट पर इन्होंने लिखा है कि हमारे को ये देखने की आवश्यकता है कि हालांकि ये अभी जो जांच है वो CBI को सौंप दी गई है और CBI के जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं वो एक स्टेटस रिपोर्ट पेश करें कोर्ट में जिसमें ये कहा गया हो कि ये पेपर किस लेवल पर लीक हुआ है और इसका लीक होने का प्रोसेस क्या है, क्या ये कैंडिडेट के पास में ही पहुँचा है या फिर अनऑथराइज पर्सन के पास भी ये पेपर पहुँचा है। और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो ये भी एक बार स्पेसिफाई करे कि ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो यूज हुआ है, जैसे व्हाट्सएप हुआ है, टेलीग्राम हुआ है, फेसबुक हुआ है, इसके अलावा और सोशल मीडिया है, इस पर कितने लेवल पर ये पेपर लीक हुआ है, इसका एक्सटेंड कितना है, ये भी Supreme Court को ये बताएँगे, CBI द्वारा ये बताया जाएगा। इसके बाद में इंटरनेट पर ये कितना यूज किया गया है, यानी कि इंटरनेट पर ये कितना फैलाव हुआ है, इसकी भी सूचना Supreme Court को दी जाएगी। तो सबसे पहला पहलू इसी पर गौर करने की बात है और CBI को ये जो स्टेटस रिपोर्ट है ये पेश करने की जरूरत है Supreme Court में। दूसरा जो पहलू है उसमें एनटीए को ये कहा गया है कि एनटीए कोर्ट को ये बताएँ, एनटीए कोर्ट को ये बताएँ कि जो स्टेप्स लिए गए हैं, जो रेड फ्लैग हैं, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए जो स्टेप्स लिए गए हैं वो स्टेप्स एनटीए ने क्या लिए हैं। इसके बाद में ये जो प्रोसेस है लीक का, उसने किस प्रकार से आइडेंटिफाई किया है कि इतने आ, ये आ, किस प्रकार से आइडेंटिफाई किया है, ये प्रोसेस भी कोर्ट को बताएँ। और इसमें यह भी बताएँ कि इसमें कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन्वॉल्व हैं, उसको कितने स्टूडेंट को आइडेंटिफाई किया है, कितने इसमें इन्वॉल्व हैं। तो ये इस पहलू पर भी विचार करने की जरूरत है और ये एनटीए Supreme Court को ये बताएगा भी। अभी जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो भी अपनी जो रिपोर्ट सबमिट करेगा उनमें ये सारी चीजें मेंशन करेगा, यानी कि CBI भी ये मेंशन करेगा कि जो एनटीए ने आइडेंटिफाई किया है और इसके बाद में प्रोसेस क्या है, ये जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो भी इस रिपोर्ट में प्रोसेस करेगा, क्योंकि एनटीए जो अथॉरिटी है, एजेंसी है, उनको भी सपोर्ट नहीं कर रहा था अभी तक। थर्ड पहलू पर विचार करने की आवश्यकता यह है कि जो एनटीए है और यूनियन government है, जो government ऑफ इंडिया है, वो ये एक बार डिस्क्लोज करे, ये कोर्ट को बताएँ कि क्या साइबर फोरेंसिक यूनिट या किसी अन्य एक्सपर्ट एजेंसी द्वारा इन स्टूडेंट को सॉर्ट आउट किया जा सकता है, जो रेड फ्लैग्स हैं उनको सॉर्ट आउट किया जा सकता है क्या, ये एनटीए बताए Supreme Court को। इसमें चौथा पहलू ये है कि एनटीए ये बताए कि ये जो पंद्रह कैंडिडेट का Exam हुआ है या जो फाइनल Exam हो गया है, Exam होने के बाद में एनटीए ने Result डिक्लेयर कर दिया है, इस Result और Counselling प्रोसेस के बीच में क्या प्रोसेस है, क्या प्रोसेस है। अगर इसमें रेड फ्लैग कैंडिडेट्स को निकाल दिया जाता है तो क्या इसमें Counselling प्रोसेस से को स्टे करने की ज़रूरत है या ये लेट भी हो सकता है? क्योंकि उनको सॉर्ट आउट करेंगे तो Counselling प्रोसेस लेट भी हो सकता है। लेट होने के लिए ये डिसीज़न भी लिया जा सकता है और इसमें admission भी इसमें इफ़ेक्ट होंगे क्योंकि वो भी लेट होंगे इसमें। पांचवा पहलू इस पर विचार करने की आवश्यकता है कि एनटीए कोर्ट को यह बताए कि ये आगे किस प्रकार से स्टेप ले रहा है ताकि स्टूडेंट, हर एक स्टूडेंट को ये रहे कि हमारी जो Exam है वो फेयर हो रही है। तो इस प्रकार का क्या वो डिसीज़न ले रहा है, आगे इस प्रकार का किस प्रकार से जो Exam लेगा, वो किस प्रकार की सावधानियाँ इसमें बरतेगा ताकि इस प्रकार की घटनाएँ आगे ना हो। तो इस प्रकार की चीज़ें कोर्ट ने एनटीए को बताने के लिए भी बोला है और ये कितने स्केल पर पेपर लीक हुआ है ये CBI की रिपोर्ट में भी Supreme Court ने माना है, मांगा है। अभी ये फाइनल यही रहेगा कि जो Supreme Court को CBI report देगा, उसको CBI की रिपोर्ट को Supreme Court रीड करने के बाद ही डिसीज़न देगा। और ये जो डिसीज़न है, मेरा जहाँ तक मानना है, ये CBI की रिपोर्ट पर ही बेस होगा, क्योंकि एनटीए कभी भी ये सही रिपोर्ट दे नहीं रहा है अभी तक, क्योंकि एनटीए कुछ छुपा रहा है इसमें और छुपाने वाली काफ़ी सारी इसमें बातें हैं। जैसे कि 9-10 अप्रैल को इसने registration ओपन करवाया है, इसके बाद में भी फ़ोटो एडिट का ऑप्शन देता रहा है, चौबीस हजार कैंडिडेट ने registration किया है। अब इसमें अगर एनटीए चाहे तो इसमें इस ये डाटा एनालिसिस करके ये भी निकाल सकता है कि कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने इस बार एकदम से स्कोर हाई किया है, क्योंकि एनटीए के पास प्रीवियस ईयर का डाटा भी है, सभी स्टूडेंट का है। ऐसा तो कोई है नहीं कि इस बार स्टूडेंट ने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही ऐसी कोशिश की होगी पेपर लीक की, क्योंकि जो स्टूडेंट है जिनके अच्छे मार्क्स आए हैं, पेपर लीक किया है, उसके बावजूद उन्होंने उनके मार्क्स आए हैं, तो वो स्टूडेंट प्रीवियस ईयर में भी बैठे होंगे Exam में। तो एनटीए उनका डाटा प्रीवियस ईयर से भी आ, मिलान कर सकता है। अगर किसी स्टूडेंट के प्रीवियस ईयर में 100 मार्क्स आ रहे हैं और अब की बार उसके 700 मार्क्स आ रहे हैं, तो ऐसे स्टूडेंट को तो एनटीए आराम से सॉर्ट आउट कर सकता है। और दूसरी चीज ये है कि जो सेंटर मैनेज किए जाते हैं उनमें भी सेंटर जो मैनेज किए जाते हैं उनमें एनटीए ही सेंटर अलॉट करता है। अगर हम जो चाहें, जैसे गोधरा का सेंटर जो जय जलाराम का स्कूल का सेंटर अलॉट हुआ है, तो प्रॉपर स्कूल तो अलॉट होती ही नहीं है, उसमें सिटी अलॉट होता है। गोधरा सिटी में और भी Exam सेंटर हैं, तो वो Exam सेंटर ही उन स्पेसिफिक स्टूडेंट को क्यों दिया गया, ये तो एनटीए के पास इसका जवाब है। और एनटीए अगर चाहे तो ये जवाब दे सकता है, इसमें स्टूडेंट को सॉर्ट आउट कर सकता है, जो रेड फ्लैग्स है उनको भी सॉर्ट आउट कर सकता है। लेकिन इस पर अभी तक कोई इसी प्रकार का किसी भी प्रकार का एनटीए की तरफ से इस प्रकार का प्रयास ही नहीं किया गया। उन्होंने तो बल्कि ये और कर दिया है ये जो टाइम्स ऑफ़ नाउ के आर्टिकल में उन्होंने ये बताया है कि हमने ये डाटा एनालिसिस कर दिया है, इसमें किसी भी स्टूडेंट ने कोई ज़्यादा मार्क्स लिए नहीं हैं, सभी के उसके ओएमआर के अकॉर्डिंग मार्क्स हैं। तो ये जो हिंदुस्तान का आप न्यूज़ आर्टिकल देख रहे हैं, इसमें यही कहा है कि पटना के 12 केंद्रों में एक और गोधरा के दो केंद्रों में आठ अभ्यर्थी ने 640 से मार्क्स ज़्यादा लिए हैं। पटना के बाहर बड़े लेवल पर क्वेश्चन पेपर लीक नहीं हुआ है, ये कहना है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी का। एनटीए ने यही कहा है कि ये सिस्टमेटिक लीक नहीं हुआ है जो नीट का पेपर है। और टाइम्स ऑफ़ इंडिया की ये खबर है, उसने एनटीए को, एनटीए ने टाइम्स ऑफ़ इंडिया को बताया है कि हमने डाटा विश्लेषण किया है, उससे पता लगा है कि ये जो पेपर है ये ज़्यादा बड़े लेवल पर लीक नहीं है। तो एनटीए अभी भी नहीं मान रहा है इस बात को कि ये पेपर लीक हुआ है। लेकिन जो भी हो, कल Supreme Court का फैसला आ जाएगा। लेकिन हम इस बात से दुखी हैं कि देखो, हम बच्चों, दोनों तरफ़ के बच्चों से हमारा संपर्क है, क्योंकि दोनों तरफ़ के बच्चों का मतलब ये है कि जो बच्चे सिलेक्शन रेंज में हैं उनकी भी कोई गलती नहीं है और जो सिलेक्शन रेंज में नहीं है उनकी भी कोई गलती नहीं है। लेकिन हमने 2015 के डिसीज़न से ये देखा है कि नुकसान इसमें कुछ स्टूडेंट को तो होगा, अगर री एग्ज़ाम होता है तो भी होगा, अगर री एग्ज़ाम नहीं होता है तो भी नुकसान होगा। क्योंकि हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि अभी देखो री एग्ज़ाम होता है तो ऐसे बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक दो महीने तक पढ़ाई की नहीं है और बिल्कुल वो पढ़ाई में बिल्कुल अभी कंसंट्रेट नहीं कर रहे हैं, किसी भी हालत में वो पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। और जब एकदम से नीट के लिए एग्ज़ाम के लिए बोला जाएगा और मुश्किल से एक महीने या बीस दिन का समय दिया जाएगा, तो इसमें जो स्टूडेंट सिलेक्शन रेंज में हैं वो नहीं कर पाएँगे, इतना स्कोर नहीं कर पाएँगे वो, क्योंकि एक तो टेंशन ये हो जाती है और इतने दिन तक स्टूडेंट ने पढ़ाई नहीं की है, तो वो उन स्टूडेंट का भी नुकसान होगा। लेकिन उन स्टूडेंट का सबसे ज़्यादा नुकसान है जो 640, 630, 620 पर अटके हुए हैं, उन स्टूडेंट का भी काफी नुकसान है। तो देखो नीट से नुकसान भी है, री नीट से नुकसान भी होगा काफी स्टूडेंट को और काफी स्टूडेंट को फायदा भी होगा इसमें। आखिर फायदा और नुकसान होना स्टूडेंट को ही है, इस एनटीए को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर Supreme Court डिसीजन देता है तो एनटीए फिर से एग्जाम कंडक्ट करवा लेगा। एक एनटीए की ऐसी गलती थी से स्टूडेंट को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, लेकिन ये जो अभी मैटर है वो CBI की इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग ही मेरा मानना यह है कि Supreme Court डिसीजन लेगा। अगर ये मैस लेवल पर पेपर लीक हुआ है तो रीनीट का ऑर्डर दिया जाएगा, अगर ये छोटे स्तर पर हुआ है तो ये फिर इसके जो डाटा एनालिसिस वगैरह हैं उनके भी ये कदम उठाए जाएँगे। तो ये जानकारी थी रीनीट के बारे में। बाकी अपडेट के बारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी। कल का डिसीजन क्या रहेगा ये भी हम आपको बताएँगे, तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। आप को हम हर समय हर एक इंफॉर्मेशन बिल्कुल ही एक्यूरेट देते हैं। हमारा मकसद यही रहता है कि आपको सही सूचना समय पर पहुंचाई जाए। कल आपसे फिर मिलेंगे, क्या डिसीजन रहता है Supreme Court का, तब तक के लिए जय हिंद।